नमस्कार बच्चों, आ जाइए भाई फटाफट सब लोग लाइव क्लास के लिए, ठीक है। जितने भी ग्रुप्स हैं आप लोगों के सब में शेयर करो फटाफट भाई, जल्दी जल्दी आ जाइए भाई सब लोग फटाफट, जल्दी जल्दी सब लोग आइए, ठीक है, जल्दी जल्दी आइए भाई सब लोग क्लास के लिए। मैथ्स की क्लास तुम लोगों की और हो गई होगी बच्चों, ठीक है, और मैथ्स क्लास और हो गई अभी, तो साइंस की क्लास में आ जाओ भाई सब लोग। हम्म, आ जाओ भाई सबके सब, अभी बच्चे जुड़े नहीं है। गुड मॉर्निंग किसने भेजा? WDA soldier, good morning guys, ठीक है। हम्म, ठीक है, मॉर्निंग बच्चा, आ जाओ भाई सब लोग फटाफट। मैथ्स की क्लास ओवर हो गई होगी तुम लोगों की, मैथ्स की क्लास ओवर हो गई है, जल्दी से आ जाओ सब लोग फटाफट। हम्म, ठीक है, विजय यादव गुड मॉर्निंग बेटा, जय हिंद। सब लोग फटाफट, मैथ्स की क्लास ओवर हो गई होगी तुम लोग। हम्म, ठीक है भाई, जल्दी जल्दी आ जाओ सब लोग, स्टार्ट करते हैं फिर विद इन वन मिनट हम लोग क्लास, ठीक है। नीलेश कुमार जय हिंद बेटा, शिव कुमार जय हिंद बच्चा, ब्रजेश कुमार जय हिंद बेटा, आ जाओ भाई सब लोग फटाफट, स्टार्ट करते हैं हम लोग फिर, है ना। अच्छा, we love you sir, thank you भाई, लव यू टू, है ना। बस पढ़ाई पे फोकस करो, आई थिंक वो ज़्यादा बेहतर है आप लोगों का, है ना। <laughs> देखो कल के टॉपिक में जो हम लोगों ने तैयारी किया था आपका, कल के टॉपिक में हम लोगों ने विटामिन स्टार्ट किया था, तो किसी Technical एरर की वजह से जो है आपके चीज़ें जो हैं वो कुछ ख़राब हो गई थी, उस समय क्लासेस नहीं चल पाई थी हम लोगों की अच्छे से, ठीक है। और आज जो है इतनी तगड़ी क्वालिटी, हाँ वो ऐसे ही रहेगा बेटा, बहुत अच्छी क्वालिटी आ रही होगी आप लोगों के फ़ोन में, है ना, और क्वालिटी भी अच्छी आ रही होगी, और फिर अभी देखना कि स्टडी भी आप लोगों की बहुत अच्छी होगी, है ना। बस आपको करना यह है कि जितने बच्चे हैं सब लोग फटाफट सबको जो है आ, ले आना है और सबको फटाफट ज्वाइन करना है इसमें से, ठीक है। चलो देखो कल की क्लास में हमने जो है आ, स्टार्ट किया था जब हमने विटामिन्स, तो कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी, लेकिन एक विटामिन मैंने आप लोगों को बता दिया था, विटामिन ए, ठीक है, विटामिन ए हमने आप लोगों को बता दिया था। उसके बारे में थोड़ा सा देखो, मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, और फटाफट आप लोग जो है उसको देखते जाइए। तो सबसे पहले हमने बात किया था विटामिन ए की बात किया था जब, तो विटामिन ए का सबसे पहले हमने कहा था कि इसका जो केमिकल नेम होता है वो क्या होता है बच्चों, रेटिनॉल होता है। इसका केमिकल नेम क्या होता है, रेटिनॉल होता है इसका नाम। तो ये भी आपको याद रखना है इसका, ठीक है, क्या इसका नाम होता है, रेटिनॉल। तो ये आपको याद रखना है, आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ से। उसके बाद इसे कहते हैं एनिसेक्थ्रोफिल्मिक कहते हैं, या फिर विटामिन या फिर एंटी इन्फेक्टिव विटामिन कहते हैं इसे, ठीक है। तो हमने उस दिन आप लोगों को कल बताया था एंटी इन्फेक्टिव विटामिन्स जो है यहाँ से, वो हमने आप लोगों को बताया था कि विटामिन ए को क्या कहते हैं, प्रति संक्रमक जो था वो इसे कहते हैं। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन में, यहाँ से क्वेश्चंस 101% बनेगा ही बनेगा यहाँ पे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस, ठीक है। इसलिए जितने भी पॉइंट्स मैं आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ वो सारे के सारे पॉइंट्स आप लोग फटाफट जो है वो कवर करते जाइए उसका, ठीक है। जो भी अब अपकमिंग एग्जामिनेशन आपका सितंबर में आने वाला है, ठीक है, सितंबर में आने वाला है आपका एग्जामिनेशन, देखना यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे ही बनेंगे विटामिन से, और जितना मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ वहीं से ही क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में बनेंगे, ठीक है। और इससे बाहर में एक भी क्वेश्चन आपके सोल्जर एग्जामिनेशन में मैं आने ही नहीं दूंगा, इससे बाहर आपका क्वेश्चंस, ठीक है। तो इसीलिए बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोग पढ़ाई करिए। मैंने बहुत सारे चैनल्स पे आप लोगों ने देखा होगा चिल्लाते हैं, शोर मचाते हैं, ये भैया शिक्षा कभी चिल्ला के नहीं दी जाती है, ठीक है। इसलिए कह रहा हूं मेरे साथ आपको बेस्ट चीजें मिलेंगी जो सबसे बहुत ज्यादा बेस्ट है, ठीक है। तो हमने विटामिन ए कहा कि रेटिनॉल होता है, एंटी इन्फेक्टिव विटामिन इसे कहते हैं, मतलब प्रतिसंक्रमण जो है विटामिन इसे कहते हैं। उसके बाद आपको याद ये रखना है यहाँ से कि कॉमन सोर्सेज के बारे में अगर बात करें हमने, तो कॉमन सोर्सेज हमने देखो लिखा हुआ है यहाँ से क्या हो सकता है, इसका मिल्क हो सकता है, बटर हो सकता है, एग हो सकता है, ऑयल, वेजिटेबल, कैरेट। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आपका जो है ये गाजर जो है वो पूछेगा आपका यहाँ से, ठीक है। क्या पूछेगा यहाँ से बच्चों, ये ये आपका गाजर पूछेगा कि भैया यहाँ से ये है इसमें से कि नहीं है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, गाजर आपके एग्जामिनेशन में पूछी जाती ही जाती है यहाँ से, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से जो है इंपॉर्टेंट है और ये आपका पूछा जाएगा ज़रूर यहाँ से, तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। तो आपको याद रखना क्या कि मिल्क, बटर, एग जो होता है और वेजिटेबल, कैरेट, गाजर जो है ये क्या है इसका यहाँ से ये इसका सोर्सेज होता है। ये इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा यहाँ से, बहुत अच्छे से क्वेश्चंस आएंगे यहाँ से, ठीक है। अभी बहुत सारे बच्चे जो हैं वो लाइव आए नहीं हैं, ठीक है। शेयर एंड लाइक कर दिया, ठीक है भाई, फटाफट सब लोग आ जाओ। अभी भी बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जुड़े नहीं हैं बेटा, ठीक है, लेकिन सब लोग जल्दी जल्दी आ जाइए और जुड़िए हम लोगों के साथ में यहाँ से, ठीक है।
अब देखो उसके बाद हम बात करें फंक्शंस क्या होते हैं, फॉर्म्स रेटिनल पिगमेंट, ठीक है, and iodopsin of cone cell of eye. इसका मतलब ये होता है, इसका पूरा का पूरा मतलब ये है भैया कि ये जो है आपका वो किससे संबंधित है, ये आपका जो है स्वस्थ आंखों से संबंधित है। किससे संबंधित है बच्चों? स्वस्थ आंखों से संबंधित है ये, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि जो इसका रॉड एंड कोन होते हैं उनके कहते थे राइडोप्सिन ऑफ रॉड सेल्स, ठीक है, और आइडोप्सिन ऑफ कोन सेल। तो दो चीज़ें में इंपॉर्टेंट होता है, एक राइडोप्सिन ऑफ रॉड सेल और जो आपका ये होता है आइडोप्सिन ऑफ कोन सेल्स के लिए, मतलब जो हमारे आंखों में जो रॉड एंड कोन होते हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन यहाँ से, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा क्वेश्चन, बहुत तगड़े से यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। उसके बाद आप कहोगे कि डिफिशियंसी सिंड्रोम क्या होता है या फिर डिफिशियंसी सिम्टम्स क्या होते हैं इसका, ठीक है। इसमें होता है नाइट, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, ठीक है। क्या होता है बच्चों? नाइट ब्लाइंडनेस होता है, जिसे कहते हैं हम रतौंधी कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं बेटा हम रतौंधी कहते हैं जिसे। तो रतौंधी विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी हो जाता है यहाँ से, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उसके इसका मतलब होता है कि no vision in dim light, ठीक है। तो अगर रतौंधी हो गया है आपका, कलर नाइट ब्लाइंडनेस हो गया है अगर, तो इससे क्या होता है कि जब लाइट डिम होगी तो आपको चीज़ें जो हैं वो क्लियर नहीं दिखेंगी यहाँ से, ठीक है। ये हो गया आपका विटामिन ए के बारे में। जितना चीज़ें मैंने यहाँ लिखवाया है, आपको पढ़ाया है, ये सारी सारी चीज़ें आप लोग उसको याद रखो, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चंस यहाँ से बनेंगे, ठीक है। आई थिंक इतना जो है आप लोगों को सबको समझ में आ गया होगा अच्छे से, ठीक है। सबको समझ में आ गया फटाफट तो नीचे लिख दिया करो यस सर, ठीक है, ताकि मुझे पता चले और मैं आगे जो हूँ वो फटाफट मैं बढ़ सकूँ यहाँ से, ठीक है। जल्दी जल्दी फटाफट सब लोग लिख दिया करो यस सर, है ना, जिससे पता चले भैया कि सब कुछ समझ में आ रहा है सब लोगों को, ठीक है। राजीव सिंह जय हिंद, ठीक है। चलो अगला देखते हैं बच्चों हम, अगला देखते हैं हम कौन सा, विटामिन बी वन। देखो आ गया यहाँ से आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा बच्चों, विटामिन बी वन आ गया होगा। तो सबसे पहले फिर यहाँ पर हम कहेंगे ये कि जितने भी विटामिन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है, सबसे पहला क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा यहाँ से कि जो विटामिन के केमिकल नाम होते हैं वहाँ से आपका क्वेश्चन बनेगा बेटा, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि जो विटामिन देखो हमने आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा विटामिन बी वन, ठीक है। तो विटामिन बी वन का मतलब होता है कि इसे क्या कहते हैं, थाइमिन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं इसे बच्चों, थाइमिन कहते हैं इसे, ठीक है। तो ये इसका केमिकल नेम है, क्या है ये इसका रासायनिक नाम है या फिर ये इसका केमिकल नेम है। और यहाँ से आपके क्वेश्चंस बनने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं बच्चों यहाँ से, ठीक है। तो विटामिन बी वन का नाम क्या है बच्चों, विटामिन बी वन का नाम थाइमिन होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
दूसरा सवाल यहाँ से याद रखना है ये कि आप देखो यहाँ से कॉमन सोर्सेज क्या होते हैं, ठीक है। देखो मैं फिर एक चीज़ आप लोगों को बता दूं, कॉमन सोर्सेज आपके एग्जामिनेशन के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको जानना ज़रूरी है कि कॉमन सोर्सेज जो होते हैं वो होते क्या हैं इसके, ठीक है। कॉमन सोर्सेज बहुत है। विटामिन ए का अगर पूछ लिया जाता है तो आपको गाजर वाला एग्जाम्पल जो मैंने अभी बताया था वहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे, ठीक है। और उसके बाद विटामिन डी, विटामिन सी, इन तीन चार चीज़ों के सोर्सेज के बारे में पूछा जाता है, बाकी जो है उनके सोर्सेज से क्वेश्चंस वहां पे नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद भी हमने कहा यहाँ से कि अब जो स्टार्ट करेंगे हम वो क्या होगा आपका, जैसे इसमें यीस्ट हो गया, व्हीट हो गया, ब्रेड, पीनट्स, बीन्स और पल्सेस, मतलब दाल जो हो गए आपके, वाइट जो आपका व्हीट ब्रेड हो गया, आटा ब्रेड होती है, उन सब में जो होता है क्या होता है बच्चों, विटामिन बी वन होता है वहाँ से, और वो आपको याद रखना है कि वहाँ क्या होता है, विटामिन बी वन होता है, ठीक है। बाकी बच्चे जो हैं अभी सही से जुड़े नहीं हैं सबके सब, ठीक है। अगर सब अच्छे से जुड़ जाए तो ज़्यादा बेहतर है फिर, है ना। अगला हम अब बात करें इसमें फंक्शंस, ठीक है। किसकी बात करें, अगर हम फंक्शन की बात करें तो जो आपका एसेंशियल फॉर, देखो यहाँ पर एक एक शब्द का मतलब है essential for normal carbohydrate metabolism and function of nervous system, ठीक है। ये चीज़ें हैं यहाँ पर। कौन कौन सी चीज़ें हैं बच्चों? एसेंशियल फॉर नॉर्मल का कार्बोहाइड्रेट, मतलब जो नॉर्मल सामान्यतः आपका कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, ठीक है, तो जो कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म होता है उसके लिए ये ज़रूरी होता है, ठीक है। और फंक्शनिंग ऑफ नर्वस सिस्टम, और जो तंत्रिका तंत्र होता है उसके फंक्शन के लिए जो होता है ये इंपॉर्टेंट होता है यहाँ से, ठीक है। क्या होता है उसके फंक्शंस के लिए। देखो आप लोगों लगभग एक बात मैं आप लोगों से बोलूँ, उन्नीस लोग लगभग आप लोग इस समय जो हूँ वो आप लाइव देख रहे हो मुझे, उन्नीस बीस लोग, और अभी सिर्फ पाँच लोगों के लाइक्स आए यहाँ पर। जितने लोग हो फटाफट देख रहे हो तुरंत सबसे पहले तो लाइक मारो यार, ठीक है। इतना बेहतर तरीके से आप लोगों के लिए क्लासेस अरेंज की गई हैं, इतना बेहतर प्लेटफॉर्म आप लोगों को दिया गया है, ठीक है। लाइक शेयर बिल्कुल एक तरफ से ठोक दो ढंग से, बढ़िया से, ठीक है। बहुत सारे लाइक जितने होने नहीं चाहिए उससे दो गुना तीन गुना लाइक्स आने चाहिए यार कमेंट इसमें सब चीज़ें। फटाफट सब लोग लाइक करो इसको, लाइक करो सब लोग और शेयर करो जितने भी जानने वाले हैं, फटाफट सब लोग शेयर करो उसको, ठीक है। कैसे बच्चे हो यार हम लोग, इतने सारे बच्चे हैं हम लोगों के पास में, और लाइक कितने आते हैं, बारह मिनट की क्लास में सात आठ लाइक आते हैं। फटाफट लाइक करो पहले, उसके बाद सब लोग शेयर करो, ठीक है। और क्लास जो है वो फटाफट पढ़ते चले जाओ जल्दी जल्दी सब लोग, है ना।
इतनी बेहतर तरीके से आप लोगों को बढ़िया तगड़े से क्लास दी जा रही है, ठीक है। एंजॉय करो स्टडी को, अपने पढ़ाई को एंजॉय करो। जो भी एग्जामिनेशन आपके आने वाले हैं, ठीक है, सबको बिल्कुल एक तरफ से फाड़ देना है एग्जामिनेशन को, ठीक है। कोई भी हो आपका एग्जाम, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। ये मैं बता रहा हूँ, जितने भी आपके एग्जामिनेशन आप दे रहे हो डिफेंस रिलेटेड, जितना मैं विटामिन के बारे में आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, विटामिन से उससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। अभी और आने चाहिए। चलो आगे स्टार्ट करते हैं भाई हम लोग। तो ये हो गया फंक्शन जो होता है वो आप करोगे कि विटामिन बी की कमी से जो बी वन होता है बेरी बेरी रोग हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चों, यहाँ से ये बेरी बेरी रोग हो जाता है। और यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में ये बहुत ज़्यादा आस्किंग क्वेश्चन है। जितने आप सोल्जर ग्रेड के एग्जामिनेशन या बाकी सारे एग्जामिनेशन आप दे रहे हो उन सब के लिए जो है ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन यहाँ से है कि विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है। दो क्वेश्चन तो यहाँ से श्योर हैं जो आपके एग्जाम में बेहतर तरीके से बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये कि विटामिन बी वन का जो होता है वो रासायनिक नाम क्या होता है, तो सबसे पहले आप कहोगे विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन होता है। दूसरा क्वेश्चन ये कि विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी रोग होता है। यहां से आपको भी आपको याद रखना है एग्जामिनेशन के क्वेश्चन, ठीक है। बहुत तगड़े से यहां से क्वेश्चन बनेंगे। और उसके बाद वीकनेस ऑफ लिम्फ मसल, तो जितने भी आपके लिम्फ मसल होती हैं वो सब क्या होते हैं, इससे वीक हो जाते हैं विटामिन बी वन की कमी से। तो भैया प्रॉपर मात्रा में जो सोर्सेज हमने बताए हैं वो सोर्सेज लेते रहोगे तो आपकी बॉडी में जो है वो विटामिन की कमी नहीं हो पाएगी यहाँ से, ठीक है। अभी भी बहुत सारे बच्चे, कितने सारे बच्चे हो आप लोग, ठीक है। और व्यूज़ देखो कितने हो, मतलब सिर्फ पंद्रह बच्चों को ही सिलेक्शन लेना है, बाकी सबको सिलेक्शन नहीं लेना है, है ना। चलो आगे स्टार्ट करते हैं हम लोग भाई। ये हो गया आपका विटामिन बी वन के बारे में, सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी मैं रिकॉल करवा दूंगा एक बार और, ठीक है। अब देखो अगला आ गया विटामिन बी टू आ गया आपका, ठीक है। क्या आ गया बच्चों, विटामिन बी टू आ गया यहां से आपका, ठीक है। क्या आ गया बच्चों, विटामिन बी टू आ गया यहाँ से, ठीक है। देखो विटामिन बी टू का सबसे पहला तो केमिकल नेम, रासायनिक नाम क्या होगा बच्चों इसका, ठीक है। रासायनिक नाम इसका है राइबोफ्लेविन, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे यहाँ से, राइबो, अरे भैया कुछ टेक्निकली जो है वो हो जाता है थोड़ा सा मामला गड़बड़, है ना। तो इसको कहते हैं राइबोफ्लेविन। क्या कहते हैं बच्चों, राइबोफ्लेविन कहते हैं इसे, ठीक है।
चल रहा है सब चीज़ें, ठीक है। अभी थोड़ा सा उस, उस तरीके का अनुभव नहीं हो पाया है, ठीक है, डिजिटल बोर्ड पे, तो थोड़ी थोड़ी दिक्कतें हो जाती हैं, कभी-कभी मामला फंस जाता है, है ना, कि कहाँ से जो है वो स्टार्ट, अ, करे, कहाँ से बंद करे, क्योंकि क्लासेस लगा के भैया Technical हमारे चले जाते हैं तो खुद से एक बार बता देते हैं, है ना, तो एक दो बार लगेगा टाइम सीखने में उस चीज़ों को बेहतर तरीके से, लेकिन सीख जाऊंगा अगले एक दो क्लासेस में और बेहतर तरीके से जो है वो करवाना शुरू करूँगा, ठीक है। अभी भी बेहतर ही चल रहा है, बहुत बेस्ट चल रही है क्लास आप लोगों की। तो हमने सबसे पहले बताया कि विटामिन, अ, बी टू का आप रासायनिक नाम याद रखोगे। रासायनिक नाम क्या होता है? राइबोफ्लेविन होता है। इसका रासायनिक नाम क्या होता है बच्चों? राइबोफ्लेविन होता है। और उसके बाद कॉमन सोर्सेज की अगर हम बात करें, कॉमन सोर्सेज की बात आपने देखा होगा, लिवर हो गया आपका, मिल्क हो गया, चीज़ हो गया, ठीक है, जितने भी लीफी वेजिटेबल मतलब जो पत्तेदार सब्जियां होती हैं वो होता है, एग हो गया, किडनी, ठीक है, सीड्स और यीस्ट, ये जो होते हैं वो क्या है, इसके कॉमन सोर्सेज हैं आपके, ठीक है। कॉमन सोर्सेस मैं फिर एक बार रिकॉल कर रहा हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। जो लिवर आपका हो गया, मिल्क हो गया, ठीक है, चीज़, लीफी वेजिटेबल मतलब जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं, ठीक है। आ, सर वाइट कलर ज़्यादा क्लियर है ग्रीन बोर्ड पर, वाइट कलर ज़्यादा क्लियर है, ज़्यादा क्लियर है ग्रीन पर, ठीक है। अरे मैं, मैं वाइट से लिखूंगा ना तो सब एक, एक ही फिर वाइट ही दिख जाएगा फिर वो, है ना। दिख तो रहा है आप लोगों को राइबोफ्लेविन यहाँ से दिख रहा है बेटा, ठीक है। मैं ब्लैक देखो अभी लिखता हूँ यहाँ से, और मैं ब्लैक देखता हूँ, अगर ब्लैक यहाँ से चलेगा तो फिर ये ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। हाँ जी देखो चल रहा है, अब दिखेगा आप लोगों को और क्लियर। तो सबसे पहले लीवर हमने बताया, मिल्क, चीज़, ठीक है, लीफी वेजिटेबल, जितनी भी हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं वो, एग हो गया आपका, किडनी हो गया, सीड और आपका यीस्ट हो गया एटसेट्रा, ठीक है। ये इसके क्या है बच्चों, कॉमन सोर्सेज हैं इसके, कॉमन सोर्सेज ही हैं इसके, ठीक है। अब अगला देखो <coughs> फंक्शन की बात करें इसमें, जो parts of coenzymes maintain healthy skin and oral mucosa, it make, it makes cows milk nutrient and yellow, ठीक है। तो ये आपको इसमें फंक्शन याद रखना है कि it make cows milk nutrient, जो गाय का दूध होता है उसके न्यूट्रिशन बनाता है और येलो कलर होता है, ये आपको याद रखना है। अगला याद रखना है आपको कि जो हेल्दी स्किन के लिए जितने भी कोएंजाइम्स होते हैं उनको मेंटेन रखने में, मतलब हेल्दी स्किन के लिए जितने भी कोएंजाइम्स होते हैं उनको मेंटेन करने के लिए जो है ये इस्तेमाल करते हैं इसका, या फिर इसका यूज़ होता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसका क्या है, डिफिशियंसी, अ, सिंड्रोम है इसका, या डिफिशियंसी डिजीज़ है इसका, जो सबसे ज़्यादा यहाँ से इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। और ये जो है बहुत सबसे पहले इसमें आता है कैलोसिस, मतलब फीजर्स इन स्किन, मतलब फीजर्स इन स्किन, स्किन जो होता है आपका उसमें फीसेस हो जाते हैं विटामिन बी टू की कमी से, ठीक है। तो इसमें इतना ज़्यादा आपको नहीं याद रखना है, बस आपको याद क्या रखना है कि स्किन फीजर्स आपको याद रखना है। दूसरा आप याद रखोगे कि विटामिन बी टू का जो होता है वो केमिकल नेम क्या होता है, और वो होता है आपका राइबोफ्लेविन, ठीक है। ओके, आगे बढ़े।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, है ना। देखो आपके स्क्रीन पर आ गया होगा अगला, तीसरी स्लाइड आ गई होगी आपके स्क्रीन पर, और ये जो है विटामिन बी थ्री, ठीक है, क्या है बच्चों, विटामिन बी थ्री है यहाँ से। और विटामिन बी थ्री जो होता है, सबसे पहले फिर याद रखोगे क्या इसका केमिकल नाम किसका, विटामिन बी थ्री का केमिकल नाम क्या होता है, नियासिन या फिर निकोटिनिक एसिड, ठीक है, क्या होता है ये, नियासिन होता है, या फिर आप इसे कहोगे निकोटिनिक एसिड। क्या कहोगे बच्चों इसको, निकोटेनिक अम्ल, ठीक है, निकोटिनिक अम्ल कहोगे आप इसे, ये, ठीक है। आप इसे क्या क्या लिखोगे, आप इसे लिखोगे नियासिन कहते हैं इसे, या फिर इसे कहते हैं निकोटेनिक अम्ल कहते हैं, ठीक है, नियासिन या फिर निकोटेनिक अम्ल कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है इसका। देखो केमिकल नेम जितने भी हैं बच्चों आप लोग इसके, ठीक है, तो केमिकल नेम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं इसके, ठीक है। केमिकल नेम इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कोई भी एग्जामिनेशन आप करोगे वहाँ से केमिकल नेम आपका पूछा ही जाएगा एग्जामिनेशन में, और वहाँ से बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। उसके बाद हम कॉमन सोर्सेज की अगर बात करें तो कॉमन सोर्सेज में वाइट ब्रेड जो होता है आपका मीट हो गया, ठीक है, वाइट ब्रेड तो जानते हो सभी, मीट भी जानते हो आप लोग सभी, पीनट्स भी जानते हो, ईस्ट, मिल्क और शुगर केन, ठीक है। और आपका ईस्ट और जो मिल्क होता है और शुगर केन, ये किसका है, विटामिन बी थ्री के ये सोर्सेज हैं, ठीक है, ये सब लोग आप जानते हो यहाँ से। उसके बाद फंक्शन कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, तो जो कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म एक्टिविटी होती है उसको कंट्रोल करता है या फिर उसको जो है वो हेल्दी बनाता है यहाँ से। दूसरा, तीसरा हम बात करें डिफिशियंसी क्या होता है, पेलाग्रा हो जाता है, swelling lips and pigmented skin, ठीक है। तो यहाँ से जो है इसमें ये ऐसे आपके एग्जाम में पूछा जाता है यहाँ से, ठीक है, ऐसे लिखा होता है हिंदी में बच्चों आपका पेलाग्रा ऐसे लिखा होता है, ठीक है। तो पेलाग्रा ऐसे स्किन में लिखा होता है, इसका मतलब पेलाग्रा स्वेल्ड लिप्स, तो जो होठ होते हैं वो क्या होते हैं, सूज जाते हैं बहुत ज़्यादा इसमें, मतलब बहुत मोटे मोटे हो जाते हैं होठ यहाँ से। दूसरा चीज़ ये होता है कि पिगमेंटेड स्किन, और जो स्किन होता है वो बिल्कुल उखड़ने लगती है, जैसे रेसे होते हैं स्किन के वो बिल्कुल अलग होने लगते हैं, तो वो किसकी कमी से होता है, विटामिन बी थ्री की कमी से होता है, जिसको नियासिन या फिर निकोटेनिक एसिड भी कहते हैं, ठीक है। इतना क्लियर हो गया आप लोगों को। अब देखो आगे हम बात करें अगर, ठीक है, फटाफट सब लोग जो है प्रिपरेशन इसमें करते रहो जल्दी जल्दी, ठीक है। जिसको नोट डाउन करना है नोट डाउन कर लो, या जिसको कोई भी अगर प्रॉब्लम्स कुछ करनी है तो वो भी कर सकते हो ये आप लोग, ठीक है।
ठीक है, ठीक है। देखो हाँ, किसी ने सम, आ, सवाल पूछा है बच्चों, किसी ने क्वेश्चन पूछा है, मैं अभी कमेंट देख रहा था आप लोगों के, ठीक है। हाँ ये कौन है भैया, किसने कहा है comment? Sir Prince P sir white ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। सुनील से बहुत अच्छी क्वालिटी है सर। सर ये ईस्ट क्या होता है? वाइट डेविल गेमिंग, ये है भैया, कोई स्टूडेंट है, ठीक है। तो इन्होंने सवाल पूछा है कि वाइट डेविल गेम, हाँ हाँ ठीक है भैया, बता रहे हैं आपको, ठीक है। देखो ये होता है एक सिंगल सेल्ड फंगाई होता है ये, ठीक है। ये क्या होता है, जो आपका ईस्ट होता है वो सिंगल सेल, सिंगल सेल्ड फंगाई होता है बेटा, ठीक है। फंगस जिसको कहते हैं आप लोग, तो ये फंगस होता है, सिंगल सेल्ड फंगस होता है। कौन आपका आ, ये जो ईस्ट की बात आप कर रहे थे ये, ठीक है। और जो होता है आ, ये आ, जैसे आपका ब्रेड हो गया तो उसके ऊपर जो रहता है, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि जो अल्कोहल और अल्कोहल और शुगर केन होता है उसमें जो होता है वो यीस्ट पाया जाता है, ठीक है। अब देखो अगला ये चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे क्लियर कर ली सब कुछ विटामिन बी थ्री के बारे में। अगला हम बात करते हैं बच्चों, अगला बात करते हैं विटामिन बी फाइव के बारे में। किसके बारे में पढ़ते हैं हम? विटामिन बी फाइव के बारे में बात करते हैं, ठीक है। और विटामिन बी फाइव जो है बच्चों वो क्या है आपका? पैंटोथेनिक एसिड है। क्या है? पैंटोथेनिक एसिड। और यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पैंटोथेनिक और यहाँ से होगा आपका अम्ल, ठीक है। तो ये ऐसे ही आपके एग्जामिनेशन में लिखा होगा कि पैंटोथेनिक अम्ल, ठीक है, पैंटोथेनिक अम्ल, यहाँ से क्वेश्चंस बनेगा आपका, ठीक है। और हाँ sir B complex B one को ही कहते हैं। हाँ बेटा कहते हैं। प्रिंस पी जो है हमने जैसे कल बताया था आपको ना कि ए डी ई के जो होते हैं वो मैंने बताया था विटामिन किस में सॉल्यूबल होती है। फिर हमने कहा था कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी, तो जितने भी विटामिन मैं B one B two B five तक जा रहा हूँ इसमें आपको कराते कराते ये सब किससे रिलेटेड है, ये सब विटामिन बी कॉम्प्लेक्स से ही रिलेटेड है। तो ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स को ही कहते हैं या विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के अंदर ही ये चीज़ें आती हैं बच्चों, ठीक है। क्लियर हो गया प्रिंस? अब देखो यहां से तो हमने सबसे पहले कहा कि इसको पैंटोथेनिक अम्ल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इसे? पैंटोथेनिक अम्ल कहते हैं। और पैंटोथेनिक अम्ल या तो ऐसे लिखा होगा यहाँ पर या तो ऐसे आपके एग्जामिनेशन में लिखा होगा, हिंदी इंग्लिश मीडियम वाले, ठीक है। अब देखो दूसरा हम बात करें यहाँ से इसके कॉमन सोर्सेज की बात करें तो इस सब में यीस्ट तो लगभग लगभग कॉमन है, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको देख लेते हैं हम। मिल्क हो गया, ये एक इंपॉर्टेंट इसका है, टोमेटोज हो गया, ग्राउंडनट आपका हो गया, हनी हो गया और एग यॉक जो होता है अंडे का।
पीला वाला भाग, ठीक है। तो ये जो होता है आपका क्या होता है, इसके विटामिन बी फाइव के सोर्सेज होते हैं, ठीक है। और रंजीत कुमार गुरुजी आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छा थैंक यू भाई, लेकिन बाकी लोगों को भी शेयर करते रहो फटाफट, और सबसे लाइक और सब्सक्राइब करवाओ जल्दी जल्दी चैनल्स को, ठीक है, फटाफट सब लोग देखते हुए। तो ये आप लोग देखो यहाँ से हमने बता दिया कि पैंटोथेनिक हो गया और ये कॉमन सोर्सेज आपका हो गया यहाँ से, ठीक है। दूसरी चीज़ ये होता है कि फंक्शंस क्या होते हैं, इसके मेन फंक्शंस जो होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। देखो फंक्शन और डिफिशिएंसी जो होता है वो दोनों एक दूसरे से संबंधित ही होता है, ठीक है। फंक्शंस और वो दोनों एक दूसरे से संबंधित होता है बच्चों, क्योंकि जो फंक्शंस होगा जिस चीज़ के लिए वो ज़रूरी होगी, अगर वो चीज़ उसमें नहीं होती है तो इसका मतलब क्या कि उसके डिफिशिएंसी जो डिजीज़ होगी उस वजह से उसमें हो जाएंगी चीज़ें। दूसरी चीज़ आप याद रखोगे ये कि main component of coenzymes A, ठीक है, play various metabolism role specially in the conversion of pyruvate into acetylene को कार्ले क्रेब सर्कल। क्रेब सर्कल का मतलब होता है कि यहाँ लिखोगे deficiencies are rate due to its abundance, ठीक है। देखो जितने भी आपके कोएंजाइम्स होते हैं, ठीक है, तो कोएंजाइम्स, एक कोएंजाइम ए जो होता है और उसमें उसके बाद जो उसके मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती हैं उन मेटाबॉलिज्म या मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करना, ठीक है। उसके बाद उसमें जो होता है जो कन्वेक्शन पायरुवेट होता है, ठीक है, कन्वेक्शन पायरुवेट को मेंटेन करना और जो क्रेब साइकिल हमारा होता है उसको हेल्दी बनाना। तो ये इसके जो होते हैं फंक्शंस होते हैं। ये मैं अभी जब आगे चीज़ें पढ़ाऊंगा आप लोगों को, बायोलॉजी, ह्यूमन बायोलॉजी स्टार्ट करूंगा, अभी तो हम लोग फूड के बारे में पढ़ रहे थे तो उसमें मैं इसको क्लियर करूंगा, ठीक है। अभी इसको इतना ही याद रखो कि ये चीज़ें बस इतना होती हैं और मेन फंक्शन जो है वो यहाँ से इसका शुरू होता है, तो आप ये इत-, इतना इसमें याद रख सकते हो इसको। दूसरी चीज़ें ये है कि आप इसका डिफिशिएंसी सिम्टम्स अगर याद रखोगे तो deficiency is the rate due its evidence, मतलब ये कि जनरली तो इसका एविडेंस जो होता है वो, अ, वो नहीं होता इसका, लेकिन थोड़ा बहुत मात्रा में अगर ये कम पड़ेगा तो इसमें जो है, अ, ज़रूरत पड़ सकती है इसकी, ठीक है। तो डिफिशिएंसी में आप ना याद करो तभी काम चल जाएगा आपका। अगला बात करते हैं हम नेक्स्ट का विटामिन बी सिक्स, ठीक है, विटामिन बी सिक्स, बी सिक्स हम कह सकते हैं यहाँ से, ठीक है। और विटामिन बी सिक्स जो होता है बच्चों वो क्या होता है यहाँ से, सबसे पहले पायरिडॉक्सिन इसका केमिकल नाम होता है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों। क्या इंपॉर्टेंट है ये? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ से। क्या इसको कहोगे? पायरिडॉक्सिन, ठीक है, पायरिडॉक्सिन।
ये इसका इंपॉर्टेंट है सबसे पहले पायरिडॉक्सिन, ठीक है। और पायरिडॉक्सिन जो होता है वो विटामिन बी सिक्स होता है, जो कि आपको बाई नेम से भी एग्जामिनेशन में पूछ लेगा और ऐसे ही वो नॉर्मली भी आपके एग्जामिनेशन में पूछ लेगा ऐसे ही कि ये होता क्या है चीज़ें, ठीक है बच्चों। तो ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो गया है। दूसरा ये इंपॉर्टेंट ये इसमें कि भैया इसके डिफिशियंसी जो होता है वो डिजीज़ क्या होती है, डिफिशियंसी डिजीज़। तो डिफिशियंसी डिजीज़ होता है आपका डर्मेटाइटिस। डर्मेटाइटिस का मतलब होता है कि स्किन संबंधी, ठीक है। तो यहाँ लिखोगे आप यहाँ पे त्वचा संबंधी रोग, ठीक है। तो त्वचा संबंधी रोग इससे हो सकते हैं, ये आपको इसमें याद रखना है। दूसरा चीज़ याद रखना है कि कॉमन सोर्सेज क्या होते हैं इसके, मीट हो गया, milk, egg yolk, fish, pear, soybean, ठीक है। तो ये बहुत सारे सोर्सेज हैं आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है आराम से, और फटाफट उसको आप लोग रिकॉल कर सकते हैं, ठीक है। Involve in the neurotransmitter synthesis, तो न्यूरोट्रांसमीटर सिंथेसिस वो होते हैं जो हमारे uh, शरीर में न्यूरॉन्स होते हैं जो इम्पल्स के थ्रू uh, एक से दूसरे चीज़ों में जो है वो uh, अच्छा श्रीकांत सर बहुत अच्छा समझ आ रहा है, ठीक है भैया। देखो दूसरी चीज़ ये <coughs> मैं कुछ बता रहा था, मैं कह रहा था हाँ, इन्वॉल्व इन न्यूरोट्रांसमीटर सिंथेसिस, तो इसका मतलब जो पायरिडॉक्सिन होता है, विटामिन बी सिक्स होता है, ये क्या कहता है कि ये जितने भी न्यूरॉन्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। किसमें? न्यूरॉन्स में बहुत ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। दूसरी चीज़ ये आप याद रखोगे कि जो न्यूरॉन ट्रांसमीटर होते हैं, न्यूरॉन ट्रांसमीटर का मतलब ये हुआ बच्चों कि जैसे मान लीजिए आपके बॉडी में अगर कहीं कोई पिन चुभो दिया या कांटा लग गया अगर कहीं आपकी बॉडी में, तो तुरंत आपके मस्तिष्क में जो है वो क्या संदेश जाएगा उसका कि भाई हमारे पर्टिकुलर जगह में जो है वो यहाँ पे कांटा लग गया है। ये हम लोग जनरली देखते हैं। तो उससे ये होता है कि ये संदेश वाहक का काम करते हैं। संदेश वाहक का मतलब ये होता है कि ये न्यूरॉन ट्रांसमीटर जो होते हैं वो इम्पल्स के थ्रू, मतलब एक झटके के थ्रू जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो संदेश पहुंचाते हैं बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में, या फिर होल बॉडी का एक जो कोऑर्डिनेशन या फिर उनका जो संतुलन होता है वो मस्तिष्क में वो जाके करवाते हैं, ठीक है। ये यहाँ से याद रखोगे। दूसरा चीज़ कहोगे कि हीमोग्लोबिन सिंथेसिस, ठीक है, तो जो हीमोग्लोबिन का संश्लेषण होता है, यहाँ से दूसरा आप यहाँ याद रख ये रखोगे बच्चों कि जो हीमोग्लोबिन का संश्लेषण होता है, ठीक है, हीमोग्लोबिन संश्लेषण, ठीक है, ये आप याद रखोगे यहाँ से कि ये हीमोग्लोबिन संश्लेषण में जो है वो होता है, ठीक है ये। और दूसरी चीज़ जो है कीप अ बोल शुगर मतलब ग्लूकोज इन नॉर्मल रेंज, ठीक है, मतलब जो शुगर लेवल होता है हमारे बॉडी में, जैसे कहते हैं ना कोई जो डायबिटिक होता है तो डायबिटिक तो उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, लेकिन इसमें क्या होता है ये शुगर लेवल को मेंटेन करता है या शुगर लेवल को क्या करता है ये कंट्रोल या फिर उसका कोऑर्डिनेशन बनाता है उसको ढंग से करने के लिए। तो आपको इसमें याद रखना है कि न्यूरोट्रांसमीटर जितने भी हैं मतलब तंत्रिका संदेशवाहक जितने हैं उनको कंट्रोल करता है। उसके बाद आप लिखोगे यहाँ से कि हीमोग्लोबिन संश्लेषण, हीमोग्लोबिन संश्लेषण का मतलब होता है कि जो हीमोग्लोबिन आपका फॉर्मेशन होता है हीमोग्लोबिन का, ठीक है, या जो सिंथेसिस होता है उसको भी चीज़ें बहुत अच्छे से वो कवर करती हैं। तो ये भी आपको याद रखना है बच्चों, ठीक है। अब देखो अगला जो है इसमें आई थिंक सब लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा बच्चों, ठीक है। आ, मैं देख रहा हूँ यहाँ पर किसी को कोई दिक्कत नहीं है वैसे, ठीक है, सब बेहतर चल रहा है आप लोगों का, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स हो बच्चों तो आप लोग तुरंत तुरंत जो है पूछ सकते हो नीचे, सारे डाउट्स मैं क्लियर कर दूंगा आप लोगों के बच्चों, ठीक है। चलो देखो, तो ये हम लोगों ने इतना कवर किया, कहाँ तक कवर किया, विटामिन बी सिक्स तक कवर किया हम लोगों ने, ठीक है। अगला देखो, अगर हम विटामिन बी सेवन की बात करते हैं, देखो आपके स्क्रीन पर आ गया होगा बच्चों, विटामिन बी सेवन आ गया होगा, ठीक है। विटामिन बी सेवन का मतलब ये होता है बच्चों कि इसको सबसे पहले कहते हैं बायोटिन, क्या कहते हैं इसे, बायोटिन कहते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट है ये भी, इसका भी केमिकल नाम, केमिकल नाम जितने मैंने बताए वो सारे सारे इंपॉर्टेंट, क्या कहते हैं इसे, बायोटिन कहते हैं। अब बायोटिन का मतलब ये कि एक और इस, या तो इस, इसे विटामिन एच, एक अनदर नेम अगर इसकी हम बात करें तो this is also known as vitamin H in the form of. Next one is कि सबसे पहले बायोटिन हो गया, नेक्स्ट हमने कहा इस किसका विटामिन एच हो गया आपका कंप्लीट करने का। दूसरा फिर याद रखोगे कॉमन सोर्सेज, तो कॉमन सोर्सेज जैसे आप लोगों ने इसमें देखे सब लगभग लगभग वही हैं, कुछ चीज़ें जो है वो डिफरेंट चल रही हैं, बाकी जो है वो डिफरेंट हैं उसमें क्लियर, ठीक है। जैसे एग यॉक हो गया आपका, मिल्क हो गया, लिवर, किडनी, हनी, पीनट्स हो गया और आपका चॉकलेट्स हो गई। तो ये इसमें जो होता है वो विटामिन एच आपको जो है वो इसमें पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद आप याद रखोगे कि जितने भी इसके फंक्शन है, help the body metabolism proteins and fat, ठीक है। तो जितने भी बॉडी के हमारे मेटाबॉलिज्म प्रोटीन होते हैं, फैट्स होते हैं, उनको फॉर्मेशन करने में या उनका सिंथेसाइज करने में क्या होता है, उनको हेल्प करता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें मसल्स पेन को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो ये भी इसमें जितने भी हमारे मसल्स पेन होते हैं उनको कंट्रोल करेगा विटामिन एच। उसके बाद हम बात करें अगर डिफिशियंसी सिम्टम्स की बात करें तो पहली चीज़ तो एनीमिया हो सकता है इससे, ठीक है। एनीमिया प्रॉपर तरीके से तो उसमें जो होता है आपका जब आयरन में होगा, ठीक है, तभी उसमें हो पाएगा। अगर डिफिशियंसी ऑफ आयरन है, जो कि आप मैंने आप लोगों को मिनरल्स में बताया था बच्चों, ठीक है।
और दूसरा चीज़ें जो हो सकती है वो बहुत ज़्यादा इससे मस्कुलर डायस्ट्रॉफी जो होता है ये बहुत ज़्यादा, ये आपके एग्जामिनेशन अगर डिफेंस एग्जामिनेशन के पिछले कई साल के क्वेश्चन आप उठा के देख लो यहाँ से, तो जो मस्कुलर डायस्ट्रॉफी से क्वेश्चंस बनते हैं ये इससे बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं और ये पूछा जरूर जाता है यहाँ से। एनीमिया तो नहीं यहाँ से पूछा जाएगा, एनीमिया जो होगा वो आपको आयरन से रिलेटेड ही वहीं से आपका एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा बच्चों को, ठीक है। ये क्लियर हो रही है सब चीज़ें आप लोगों को, ठीक है। अब देखो अगला हम बात करें अगर विटामिन बी टेन, ठीक है। देखो आप लोगों की स्क्रीन पर आ गया होगा विटामिन बी टेन आ गया होगा, ठीक है। और विटामिन बी टेन जो होता है वो क्या होता है, सबसे पहले तो याद रखेंगे कि इसको फॉलिक एसिड कहते हैं। आपको क्या कहते हैं बच्चों इसे, इसे हम कहते हैं फॉलिक एसिड कहते हैं इसे। अरे फॉलिक एसिड तो लिखा ही हुआ है इसमें, है ना, गड़बड़ हो जाता है भाई। तो इसे हम कहते क्या है बच्चों, इसे हम कहते हैं फॉलिक अम्ल। क्या कहते हैं इसे हम, फॉलिक अम्ल कहते हैं इसे, ठीक है। ये याद रखना पहली चीज़ है। तो इसे क्या कहते हैं, फॉलिक अम्ल कहते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि कॉमन सोर्सेज की बात करें, लिवर हो गया, ग्रीन वेजिटेबल हो गया, बनाना और सोयाबीन हो गए। तो ये जो चीज़ें हैं इसकी <coughs> ये इंपॉर्टेंट है इसमें कौन कौन सी, लिवर, ग्रीन वेजिटेबल, बनाना और सोयाबीन हो गए, ठीक है। अगला हम बात करें अगर फंक्शन, तो न्यूक्लिक एसिड मेटाबॉलिज्म और फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी, ये इंपॉर्टेंट, इसका फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी से ही इसके क्वेश्चंस मैक्सिमम आपके एग्जामिनेशन में बनेंगे बच्चों। यहाँ से किससे बनेंगे, फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी से यहाँ पे बनेंगे आपके क्वेश्चंस। अगला हम बात करें तो डिफिशियंसी डिजीज़ की बात करें तो मेटाबॉलिस्टिक एनीमिया, ठीक है। मतलब अगर यहाँ पे आरबीसी की कमी आएगी थोड़ी बहुत, अगर फॉर्मेशन में आरबीसी अगर फॉर्म नहीं होगा यहाँ से, तो उस, उस, उसका मतलब क्या होता है बच्चों की, उसका मतलब होता है कि ब्लड में कमी आएगी, और ब्लड में कमी आएगी इसका मतलब क्या हो गया कि वहाँ पर एनीमिया होगा, ठीक है। आई थिंक सब लोगों को समझ में आ रहा होगा बहुत अच्छे से। और दूसरी चीज़ ये देखो, जब किसी चीज़ को आप लगातार फॉलो करते हो, जब किसी चीज़ को आप लोग लगातार फॉलो करते हो, लगातार फॉलो का मतलब यह है कि जितने भी एकेडमी के स्टूडेंट हैं मैं उनकी बात करूं, या फिर जितने बाहर के बच्चे हैं जो, जो शायद हमें नहीं जानते या मैं उनको नहीं जानता और वो फिर भी जो है चैनल पे हमारे पढ़ाई कर रहे हैं, तो इन सभी बच्चों को मैं इंक्लूड करके ही मैं बात बता रहा हूँ कि जब आप किसी चीज़ को फॉलो करते हो ना, तो फॉलो करने के लिए अगर आप एक किताब मान लीजिए आपने बहुत अच्छी पढ़ी, अगर उसी किताब पर आपने अगर कमांड हासिल कर लिया या उसके सारे क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से आते हैं या फिर उसके जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपके बहुत अच्छे से क्लियर हैं बच्चों, ठीक है। इसका मतलब यह है कि आप कंपटीशन की तैयारी आप अच्छे से कर रहे हो। दस किताबें थोड़ा-थोड़ा पढ़ने से या दस चैनल्स पे जाके थोड़ा-थोड़ा सीखने से बेहतर है किसी एक को पकड़ो और वहाँ से जो है अच्छी-अच्छी चीज़ें वहाँ से सीखो और आपके एग्जामिनेशन के लिए कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो वहाँ से पता करो, ठीक है। देखो करना आपको है, हम लोग सिर्फ एक जरिया हैं जो आपसे करवा रहे हैं सब चीज़ें, ठीक है। और ये जो आप लोग आते हो ना स्टार्टिंग में, बहुत सारे बच्चे आते हैं एकेडमी के, तो बहुत नालायक हो गए हैं बच्चे और बहुत बदमाश हो गए हैं, ठीक है। और वो तो पढ़ाई लिखाई मतलब कितने चालीस पैंतालीस हैं, वो आ ही नहीं रहे, चालीस चालीस पैंतालीस आप खुद ही देख लो, सब सबके सब नालायक हो गए हैं, ठीक है। पढ़ाई कंटिन्यू रखना है, बहुत सारे डर रहे हैं पता नहीं कब एग्ज़ाम होंगे, कब एग्ज़ाम होंगे, ऐसा नहीं है, एग्जामिनेशन आपके होंगे बच्चों, ठीक है, सारे एग्जामिनेशन आपके होंगे, बस आपको जो है टाइमली उसको देखना है और आपको पढ़ाई अपनी करते रहना है, ठीक है। गॉट इट, सबको समझ में आ गई ये बात? चलो लेट्स कंटिन्यू। तो ये हम लोगों ने कवर कर लिया बच्चों, ठीक है। अगला देखो, अगला हम बात करते हैं विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि हमने, हाँ सभी यस सर यस सर सब लोग कह रहे, अब एक जवाब दो जरा। जब मैं मिनरल्स पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ पर एक मिनरल का नाम लिखा था और मैंने कहा था ये किसी विटामिन से संबंधित है या विटामिन बी ट्वेल्व से जो है वो संबंधित है। जरा आप लोग आंसर भेजो मुझे कि कौन सा मिनरल है जो विटामिन, इससे किससे विटामिन बी ट्वेल्व से जो है वो संबंधित है। जल्दी जल्दी आंसर भेजो आप लोग फटाफट, तुरंत तुरंत आंसर भेजो बच्चों, भेजो भाई आंसर। मैंने बताया था कि ऐसा कौन सा मिनरल्स है जो विटामिन बी ट्वेल्व से संबंधित था, और हमने आप लोगों को बताया भी था इसमें कि आ, कैसे हैं चीज़ें यहाँ पे, है ना। बताओ ज़रा भाई आप लोग। रजनीश कुमार, अभिषेक कुमार, राजकमल, आकाश प्रताप, नीलेश कुमार और मोहम्मद सैफ, श्रीकांत और कैन भाई, वाइट डेविल गेमिंग, सब लोग भाई आंसर दो फटाफट, ठीक है। जल्दी जल्दी आंसर दो भाई सब लोग फटाफट, जल्दी जल्दी आंसर भेजो। अगर भूल गए हो तो मैं बता रहा हूँ फिर, ठीक है, क्योंकि अभी किसी के आंसर्स आए नहीं हैं तो मुझे लगता है कि भूल गए हो आप लोग, तो मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। देखो सबसे पहले तो इसे कहते हैं साइनोकोबालामाइन। क्या कहते हैं? साइनो कोबालामिन या फिर कोबालामीन या कोबालामाइन हिंदी English में पढ़ते हैं उसे। तो साइनोकोबालामिन, विटामिन बी ट्वेल्व नहीं, विटामिन बी ट्वेल्व कोबाल्ट, जी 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 जी, देखो रजनी रंजीत कुमार का आंसर आ गया, अभिषेक कुमार का आंसर आ गया कोबाल्ट, ठीक है, ये सही आंसर है इसका, ठीक है, ये सही है इसका आंसर। तो ये हो गया आपका साइनोकोबालामाइन। और जैसे ही यहाँ पर देखो कोबाला सी ओ आया यहाँ से कोबाला में, इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही सी ओ यहाँ पर आया तो हमने कहा था कि विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है वो कोबाल्ट इसका एक घटक होता है। क्या होता है? कोबाल्ट इसका एक कंपोनेंट होता है। ये हमने आप लोगों को बताया है बच्चों, ठीक है, कोबाल्ट के बारे में। तो ये आप लोग इसमें याद रखना, पहली चीज़ तो। दूसरा ये है, कोई बात नहीं बच्चों, ठीक है, देखो आंसर भी आ गया और बाकी बच्चों ने बता भी दिया है। तो सबसे पहले याद रखना विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है साइनोकोबालामाइन होता है, जो कोबाल्ट इसका एक कंपोनेंट होता है। ये आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना। एग, फिश, लिवर, ठीक है, मिल्क हो गया, ठीक है, तो ये सब जो होते हैं इसके कॉमन सोर्सेज होते हैं, ठीक है। अगला हम बात करें function promote DNA synthesis maturation और बीसी। इसका मतलब ये है कि डीएनए संश्लेषण में इसका सहायता होती है। किसमें होती है बच्चों? डीएनए संश्लेषण में। और डीएनए संश्लेषण के बाद जो होता है वो मैच्योरेशन ऑफ आरबीसी में होता है, तो ये याद रखना आपका, ठीक है। परनीशियस एनीमिया, तो एनीमिया के फॉर्म होते हैं, आपको इसमें याद रखना। परनीशिया बिल्कुल आ, लीस्ट जो प्रॉपर्टीज़ वाली एनीमिया होती है वो इससे होता है। <coughs> अगला हम बात करें, अगर अगला बात करें हम विटामिन सी, ठीक है, क्या बात करें हम विटामिन सी की अगर बात करें हम यहाँ से, तो इसको कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड। क्या कहते हैं बच्चों? एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं सबसे पहले, तो ये आपको याद रखना है इसमें, ठीक है, एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है, एस्कॉर्बिक अम्ल याद रखोगे इसमें, इसे कहते हैं। दूसरी चीज़ ये कि इसे एंटीवायरल विटामिन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं एंटी वायरल, एंटीवायरल विटामिन कहते हैं इसे, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि एंटीवायरल विटामिन कहते हैं ये। दूसरी चीज़ याद रखना कि एंटीवायरल का मतलब ये है कि भैया जो इस समय वायरल फीवर या जो चीज़ें हो रही हैं, तो अगर आप विटामिन सी सही क्वांटिटी में आप लेते रहोगे, ठीक है, अपने खाने में, तो आपको वायरल होने की संभावनाएं कम है। दूसरा चीज़, अगर एंटीवायरल हो तो यहाँ पर सिट्रस फूड, सिट्रस फूड का मतलब होता है, अब देखो यहाँ से आ गया आपका एक क्वेश्चन बहुत तगड़ा, मैं आपको यही बताऊंगा अभी कि भैया एक क्वेश्चन यहाँ विटामिन सी से जो होता है हर दूसरे साल आपके एग्जामिनेशन में कौन सा क्वेश्चन बनता है। तो देखो यहाँ से आपको एक छोटा सा वर्ड यहाँ पे दिख रहा होगा, देखो मैं कलरफुल मार्कर से उसको लिखता हूँ आप लोगों को, ठीक है, जिससे आप लोगों को समझ में आए अच्छे से, है ना। देखो आंवला यहाँ लिखा हुआ है, लिखा है, सबको दिख रहा होगा बच्चों यहाँ से आंवला।
<coughs> ये यहाँ से बहुत पूछा जाता है आपका क्वेश्चन आर्मी जीडी का, तो ये एक रामबाण क्वेश्चन है जो यहाँ से क्वेश्चंस बनेगा। कौन सा रामबाण क्वेश्चन यहाँ से कौन सा बनेगा? आंवला, कि विटामिन सी का इसमें से कौन सा सबसे अत्यधिक जो है अच्छा स्रोत होता है, तो आप लोग क्या कहोगे? आंवला होता है। बाकी जितने भी खट्टे फल होते हैं, ऑरेंज हो गया आपका, टोमेटो हो गया, ठीक है, चिलीज हो गए, ये सारे सारे सोर्सेज होते हैं। लेकिन आपके एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चन बनेगा तो वो क्वेश्चन कहाँ से बनेगा? आंवला से क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, ठीक है, इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप फंक्शंस की बात करोगे तो function of collagen essential in making connective tissue, तो जितने भी हमारे बॉडी के कनेक्टिव टिश्यू होते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है कनेक्टिव टिश्यू के लिए, ठीक है, जो टिश्यू जोड़ते हैं। अगला बात करें हम इसका डिजीज़, देखो डिजीज़ सबको पता होगा यहाँ पर भैया, ठीक है, सबके सबको पता होगा कि डिफिशिएंसी डिजीज विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है। तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, जो कि ब्लीडिंग ऑफ गम्स होता है या फिर टीथ फॉलिंग होता है, ठीक है। तो इसका मतलब कि जो होठ और बाकी चीज़ें होत, मुंह के जो होते हैं वो सब फट जाती है यहाँ से, और स्कर्वी हो जाता है, जिससे आपका लीडिंग गम्स होता है यहाँ से, और टीथ फॉलिंग होता है। टीथ फॉलिंग का मतलब दांत गिरना शुरू हो जाएंगे और आपके जो मसूड़े हैं मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाएगा। ये विटामिन सी के बारे में तीन क्वेश्चन यहाँ से आप लोग लिख के रख लो, यहीं से आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे। पहला तो ये बनेगा कि भैया विटामिन सी का जो होता है वो नाम क्या है, तो आप कहोगे एस्कॉर्बिक एसिड। इसे कहते क्या है? एंटीवायरल विटामिन कहते हैं इसे। उसके बाद आप याद रखोगे कि इसका सोर्सेज कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो सोर्सेज इसका इंपॉर्टेंट ये है आंवला, इसका सोर्सेज इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बनेंगे। दूसरा आप याद रखोगे कि इसका डिफिशियंसी डिजीज क्या होता है या इसकी कमी से जो होता है वो रोग कौन सा होता है, तो कमी से कौन सा रोग होता है बेटा? स्कर्वी रोग होता है। देखो मैं हिंदी वालों के लिए भी लिख देता हूँ यहाँ से, ठीक है, स्कर्वी रोग होता है इसकी कमी से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखो, अगला देखो विटामिन डी आ गया आपका, है ना, क्या आ गया बच्चों? विटामिन डी। सबको समझ में आ रहा है ना? ठीक है, आई थिंक सबको समझ में आ रहा होगा। देखो विटामिन डी की बात करें अगर हम, तो यहाँ से जो विटामिन डी होता है आपका <coughs> उसको कहते हैं कैल्सीफेरॉल। क्या कहते हैं? कैल्सीफेरॉल। हमने दो चीज़ें आपको बताई थी, हमने कहा था कि विटामिन डी और विटामिन के का संश्लेषण हमारा शरीर खुद ही कर लेता है, याद करो कल के लेक्चर में, ठीक है, हमने बताया था कि, ठीक है, अभी तो बाकी चार मिनट, ठीक है, तो चार पाँच मिनट में हो जाए। तो आ, कल मैंने आपको बताया भी था कि vitamin K and vitamin D का जो सिंथेसिस होता है वो हमारे बॉडी खुद ही कर लेता है, ठीक है, तो आपको याद रखना ये। उसके बाद यहाँ से हमने कहा इसको कैल्सीफेरॉल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इसे? इसे कहते हैं कैल्सीफेरॉल।
ये आप याद रखोगे, ठीक है। Synthesize by our skin in sunlight. तो अगर सबसे पहले याद बात किया जाए भैया आपका कि सिंथेसाइज कैसे होता है, तो आप कहोगे सन की जो हीट आती है उससे। अब एक क्वेश्चन मैं आपके एग्जामिनेशन के लिए बताऊं, जो पिछले के पिछले ट्रेंड में जो आपके आर्मी के जीडी एग्जामिनेशन में पूछा गया था, वो ये पूछा गया था भैया कि इसका जो होता है वो पुअर्स विटामिन किसे कहते हैं, ठीक है, पुअर्स विटामिन। तो यहाँ से ये क्वेश्चंस बनेगा। देखो इसका नाम पुअर विटामिन का मतलब होता है कि गरीबों का विटामिन इसे कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? गरीबों का विटामिन कहते हैं। और ये यहाँ से भी क्वेश्चन ये पूछा गया था, गरीबों का विटामिन का मतलब जिसको गरीबों को मुफ्त में चीज़ें मिल जाए वो गरीब जो होता है वो हो जाएगा, ठीक है। हाँ तो ठीक है, आ रहा है सबका आंसर, ठीक है प्रिंस, हाँ ठीक है, विटामिन डी एन के। तो इसको गरीबों का विटामिन कहते हैं, मतलब ये फ्री में मिल जाता है इसलिए इसे गरीबों का विटामिन कहते हैं। और यही एग्जामिनेशन में आपके लिए पूछा गया था कि गरीबों का विटामिन किसे कहते हैं, विटामिन डी, विटामिन डी को कहते हैं कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल का मतलब ये, ये जो होता है वो सन की रोशनी से आता है और हमारा शरीर विटामिन डी को क्या कर लेता है, सिंथेसाइज कर लेता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से कॉमन सोर्सेज में, जैसे सबसे ज़्यादा कॉमन सोर्सेज इसका सनलाइट हो गया, सनलाइट के बाद फिश लिवर, यॉक, ठीक है, ये सब चीज़ें हो गई। उसके बाद आप यहाँ रखोगे कि फंक्शंस का मतलब ये है कि calcium and phosphorus deposit in bones and teeth, इसका मतलब ये है कि हड्डियों के लिए इंपॉर्टेंट होता है ये बहुत ज़्यादा, ठीक है, किसके लिए, हड्डियों के लिए इंपॉर्टेंट है ये, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद याद रखोगे कि डिफिशिएंसी डिजीज़ क्या हो सकती है, तो डिफिशिएंसी डिजीज़ का मतलब ये है कि इसका रिकेट्स हो जाता है चिल्ड्रन में, जिसमें जो हड्डियां हैं वो क्या हो जाती हैं, झुक जाती हैं और टेढ़ी हो जाती है। और जो बहुत बुढ़े हो जाते हैं उसमें होता है ऑस्टियोमेलेशिया। तो ऑस्टियोमेलेशिया में भी हड्डियां जो है वो टेढ़ी हो जाती हैं और मुड़ जाती हैं, जो कि बहुत ज़्यादा जो बुजुर्ग होता है उनमें होता है। और रिकेट्स में जो होता है वो क्या होता है, बच्चों में होता है, जो हड्डियां और उसकी बोन जो है वो वीक हो जाती है, ठीक है। एक और बचा है, जल्दी से उसको कवर कर लेते हैं हम लोग। देखो विटामिन ई के बारे में हम बात करें अगर, विटामिन ई का सबसे पहले तो इसमें एक क्वेश्चन याद रखोगे कि इसे टोकोफेरॉल कहते हैं। क्या कहते हैं विटामिन ई को? इसे कहते हैं टोकोफेरॉल। यहाँ से भी आपका एक केमिकल नेम का क्वेश्चन बनेगा इसे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो आपके एग्जामिनेशन में जिस तरीके से मॉडिफाई करके पूछा जाता है वो ये है कि विटामिन ई को जो है वो ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इसको ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं। और यही क्वेश्चन आपके आर्मी ट्रेडमैन के एग्जामिनेशन में पूछा गया था कि ब्यूटी विटामिन जो है वो किसे कहते हैं, तो beauty vitamin is known as vitamin E यहाँ से, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद कॉमन सोर्सेज जो होता है, सबसे ज़्यादा इसका इंपॉर्टेंट कॉमन सोर्सेज होता है आपका एलिमेंट्स होता है, जो कि बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन में आपका पूछा जाएगा, ठीक है। डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी, ये इसका जो होता है आपका डिफिशियंसी सिम्टम्स हो जाएगा यहाँ से, ठीक है।
एक और बचा हुआ है यहाँ से आखिरी, ठीक है, इसको कवर कर लेते हैं हम लोग। सबसे पहले विटामिन के, ठीक है, विटामिन के जो होता है इसको कहते हैं फाइलोक्विनिन कहते हैं इसे, क्या कहते हैं इसे, ये याद रखना ये, इसमें बाकी और चीज़ें कुछ नहीं, इसका या तो केमिकल नेम आपके एग्जामिनेशन के लिए पूछा जाएगा या तो पूछा जाता है डिफिशियंसी सिम्टम्स में, ठीक है। तो डिफिशियंसी सिम्टम्स में आप दिखाओगे यहाँ से क्या, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, किसके लिए इंपॉर्टेंट होता है, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। इसका मतलब कि रक्त का थक्का बनने में जो होता है वो विटामिन के का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो ये आज की क्लास में मैंने आप लोगों को विटामिन जितनी थी वो सारी की सारी हम लोगों ने फिनिश कर लिया इसमें से, ठीक है। और आई होप सबको समझ में आया होगा। कल की क्लास में नया टॉपिक है, नया टॉपिक आप लोगों के ग्रुप पे पहुंच जाएगा कि कल की क्लास में कौन सा टॉपिक होगा, ठीक है। मिलते हैं फिर कल की क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।